हेलो सभी दोस्तों को राम राम, राधे राधे, जय श्री राम। मैं उपेंद्र आपका अपने परिवार टारगेट विद Ankit में स्वागत करता हूं। मैं आशा करता हूं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे, शानदार होंगे, ज़बरदस्त होंगे और अपनी पढ़ाई बहुत अच्छे, ज़बरदस्त और शानदार और बेहतर तरीके से कर रहे होंगे। तो जल्दी से सभी दोस्त सेशन के साथ जुड़िएगा, फिर अपने सेशन को स्टार्ट करते हैं। और ये आज आपके time and work की बेटा लास्ट क्लास है। आज हम इसमें time and work में ठेकेदारी वाले और कुछ मजदूरी वाले क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और कल time and work के टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और top twenty question with time set करके टाइम ड्यूरेशन आपको टाइम दिया जाएगा, उस टाइम ड्यूरेशन में आपको सॉल्व करना है और उसके आगे फिर मैं उसको क्वेश्चन को समझाऊंगा। तो जल्दी से सभी दोस्त जुड़ेंगे, फिर अपने सेशन को हम स्टार्ट करते हैं। देखते हैं कौन जुड़ा है। पवित्रा है, Satish, symbol of knowledge, Anita Buddh, Jyoti Sharma, Aarti Prajapati, Shivam Pal, Vimlesh, Deepa Yadav, Arjun, AG Maddy, Vinayak, Harsh Kanaujia, Shivsagar, Shikha Chauhan, Satish Jats. तबीयत ठीक है? आप सभी बताइएगा भाई आप सभी कैसे हैं, फिर हम अपने सेशन को स्टार्ट करते हैं। ठीक है, पवित्रा, अनीता बुद्ध, प्रीति सिंह, मनीष, सभी को राम राम भाई, राधे राधे, जय श्री राम, सभी को वेरी गुड इवनिंग। अब हम बेटा अपने क्वेश्चन में आज स्टार्ट करते हैं सीरीज को। अपनी time and work है और time and work की आज ही है बेटा अपनी लास्ट क्लास है, जिसमें हम ठेकेदारी पर आधारित प्रश्न को और ठेकेदारी पर आधारित प्रश्न के साथ साथ बेटा हम इसमें आपकी कार्य और मजदूरी वाले सवालों को भी आपके सामने डिस्कस करेंगे। और उसके बाद मेरे भाई कल हम इसके टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन प्रत्येक चैप्टर के, जैसे कि मैंने बेटा आप सभी को बोला है कि हम सब हर सब्जेक्ट के मतलब हम अपने हर टॉपिक के जैसे ही टॉपिक कंप्लीट होगा लास्ट में उसके आपकी एक क्लास होगी टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन की। वो टॉप ट्वेंटी का मतलब है आपके एग्जाम को देखते हुए आपका एक्सपेक्टेड क्वेश्चन उसी आधार पर आपके रखे जाएंगे और आपको ये चेक करना होगा कि आप बेटा कितना आप कर पाए हैं, कितना नहीं कर पाए हैं। जय महाकाल बेटा, जय महाकाल। और ठेकेदारी वाला प्रश्न आपका ये सामने आपके सामने प्रस्तुत है। और ठेकेदारी वाले प्रश्न बेटा कहीं से कोई एक्स्ट्रा चीजें नहीं करनी, कोई एक्स्ट्रा दिमाग नहीं लगाना, केवल और केवल मेरे भाई इसमें एमडीएच जो मैंने आपको फार्मूला बताया है, एमडीएच फार्मूले से ही हम पूरे चैप्टर को, इस ठेकेदारी वाले टॉपिक को हम कंप्लीट करेंगे। एमडीएच मैंने आपको बताया था कि भाई एमडीएच मसाले आपने नाम सुना होगा, M one D one H one बटे डब्ल्यू वन बराबर M two D two S two बटे W two. M four man है, डी फोर डे है, एच फोर आवर है, डब्ल्यू फोर वर्क है। ये सभी बातें मैंने आप सभी को बेटा बता रखी हैं। नोटिफिकेशन नहीं मिल पाता है दीपा, कोई नहीं, लेकिन आपको क्लास का टाइम तो पता है ना मेरी बहना, तो आप क्लास के टाइम पर आ जाया करो, ठीक है। हाँ बेटा, बेटा झारखंड जीएस की क्लास नहीं चली थी, कोई टेक्निकल इश्यू हो गया था, ठीक है। अब देखिएगा बेटा, जल्दी से सवाल को देखेंगे मेरे सभी दोस्त, मेरे बहरियों, मेरे बहनों, देखिएगा पहले सवाल को। करा एक ठेकेदार को सोलह दिन में एक सड़क बनाने के लिए नियुक्त किया गया। कहा भाई एक ठेकेदार से कि ये सड़क बनानी है और आपको सोलह दिन में सड़क बनानी है। बीस मजदूरों के साथ बारह दिन काम करने के बाद पता चला कि बेटा पांच बटे आठ सड़क ही बन पाई।
निर्धारित समय में काम पूरा करने के लिए कितने अतिरिक्त मजदूरों की आवश्यकता होगी? देखो कितना बेहतर शानदार सवाल है। आपने बेटा ठेकेदारी सुनी होगी, आजकल तुमने देखा होगा सड़क भी बनती है, तो सड़क क्या होती है, ठेकेदारों को दी जाती है सरकार के द्वारा, ठेके दिए जाते हैं, टेंडर जारी किए जाते हैं कि भाई ये आपको इतनी सड़क बनानी है, आपको टाइम ड्यूरेशन भी दिया जाता है। ऐसे ही एक ठेकेदार है, उसने कहा कि भाई हम सोलह दिन में एक सड़क बना के दे देंगे आपको, और क्या करा, बीस मजदूरों के उसने लगा दिया। देखो सबसे पहले मेरी बात समझिएगा बेटा, एक ठेकेदार को सोलह दिन के सोलह दिन में सड़क बनाने का क्या करा उसने बेटा, ठेका लिया। अब उसने कितने मजदूर लगाए स्टार्टिंग में मेरे भैया, बीस मजदूर लगाए। ध्यान से समझना, कितने मजदूर लगाए मेरे भाई, बीस मजदूर। बारह दिन काम करने के बाद, इसका मतलब इन बीस मजदूरों ने कितने दिन काम करा बेटा, बारह दिन ही काम करा। अरे यही तो कह रहा है ना बेटा, बारह दिन तक ही तो काम करा बीस मजदूर ने। अब जैसे ही बारह दिन तक काम करा, भाई देखा यार सड़क तो केवल पांच बटे आठ ही बन पाई है। अब इस पांच बटे आठ का मतलब समझो मेरे भाई, इस पांच बटे आठ का लॉजिक समझो क्या है। पांच बटे आठ का मतलब ये समझो बेटा, कहने का मतलब ये कि ऐसा समझो कि सड़क आठ किलोमीटर बनानी थी उसे, मतलब आठ किलोमीटर सड़क बनानी थी मेरे भाई उसे। कितने किलोमीटर, आठ किलोमीटर सड़क बनानी थी उसे, लेकिन बन कितनी पाई मेरे भैया, पांच किलोमीटर। अब ये कितने दिन में बन पाई, बारह दिन में। भाई ये बारह दिन में बीस मजदूरों ने कितनी सड़क बना दी मेरे भाई, पांच किलोमीटर सड़क बना दी। कितनी बची मेरे भैया, तीन किलोमीटर सड़क बची। अरे ध्यान से समझेगा, ठीक है, ध्यान से समझिएगा मेरे भाई। बेटा था क्या, ध्यान से देखिएगा बेटा, आठ किलोमीटर सड़क थी, आठ में से पांच बनी तो बची कितनी, तीन। दिन कितने बचे मेरे भैया, चार, क्योंकि सोलह दिन में ठेका लिया, बारह दिन काम कर दिया, चार दिन बचे। उसके बाद क्या कह रहा है बेटा कि अगर निर्धारित समय में ही काम पूरा करना है तो कितने मजदूर अतिरिक्त लगाने होंगे। हमने मान ली कि बेटा एक्स मजदूर उसने लगाए, खाली एक्स मजदूरों की वैल्यू निकाल लो पहले, एक्स की, एक्स की वैल्यू निकालोगे बेटा चार से चार पंजे बीस, पांच से पांच कैंसिल, बारह छत्तीस, तो बेटा एक्स की वैल्यू कितनी आई, छत्तीस। और छत्तीस में से कितना घटा दोगे बेटा, छत्तीस में से बीस घटाए तो कितने आए मेरे भैया, सोलह। इसका मतलब कितने मजदूर और लगाने होंगे भैया, सोलह मजदूर और लगाने होंगे। बेटा यादव अर्जुन, अगर आपको वोमिटिंग वगैरह होने की हो रही है या आ रही है तो क्या कीजिएगा, आप दवाई वगैरह लीजिएगा, क्या ही मैं क्या ही कर सकता हूँ, ठीक है। I am a teacher not a doctor, ठीक है, फिजिशियन या डॉक्टर नहीं हूँ भाई मैं, ओके। पीहू साइट तुमको गुरुजी चैनल पर जाके अच्छे <laughs> बहुत बढ़िया बेटा, सभी को शानदार बेटा, पीहू बहुत अच्छे, दीपा मौर्य शानदार, एजी मैडी, प्रीति सिंह।
बहुत बढ़िया बेटा, सतीश जट शानदार भैया, विशाखा, अंशुमान, बहुत अच्छी, सभी के समझ आ गए बेटा, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत अच्छे, मेरा सही था नेहा यादव, हाँ ठीक था आपका। अब देखिएगा बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दो। अब अभी हमने क्या बनाई सड़क, अब बिछाएंगे भाई रेलवे लाइन, ठीक है। देखिएगा क्या कह रहा है सर, क्लास में किसी को देखकर आ रहा है, ऐसे नहीं कहते बेटा अर्जुन, ओके ध्यान दो पढ़ाई पर। एक रेल लाइन को तीन महीने में बिछाने के लिए पिछहत्तर व्यक्ति नियोजित किए गए। एक रेल लाइन बिछानी है, एक रेलवे लाइन बिछानी है और बेटा तीन महीने में बिछानी है। अब उसमें हुआ क्या है बेटा, पिछहत्तर व्यक्ति, पिछहत्तर मतलब बेटा सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव व्यक्ति नियोजित किए गए हैं। किसी आपात स्थिति के कारण उस कार्य को अठारह दिन में पूरा किया जाना है। कितना बढ़िया सवाल है बेटा, उसको केवल और केवल अठारह दिन में पूरा करना है। अब कह रहा है वांछित समय में कार्य को करने के लिए कितने और व्यक्तियों को नियोजित किया जाना चाहिए। भैया हुआ क्या, एक ठेकेदार से कहा कि भैया रेलवे लाइन बिछानी है आपको और रेलवे लाइन तीन महीने में बिछानी है। अब आ गए चुनाव आपके देश में, जैसे कि लोकसभा चुनाव आने वाले हैं। अब सरकार ने कही भाई हमें अठारह दिन में चाहिए रेलवे लाइन बिछकर, क्योंकि उन्हें अपना चुनावी एजेंडा बनाना है। तो क्या करेंगे आप, आपात स्थिति आ गई है देश में कोई भी, ठीक, तो अब बनानी है मात्र अठारह दिन में। अब एक बार तो कितने एक्स्ट्रा मजदूर चाहिए भाई, ऐसा तो है ना, काम तो उतने ही, रेलवे लाइन तो उतनी बिछानी है, पचहत्तर व्यक्ति हैं ही। अब उसको जल्दी काम को पूरा करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा बेटा, मजदूरों की संख्या बढ़ानी पड़ेगी आपको, ठीक है। आपके भैया भी ठेकेदार हैं तो, तो आपसे अच्छा तो कोई जान ही नहीं सकता। अब आप 300, 325, 350, 375, अब इस पर एक बार आप विचार कीजिएगा, एक बार इस क्वेश्चन को बनाने की कोशिश कीजिएगा, फिर बेटा इस सवाल को मैं समझाता हूं, ठीक है। देखता हूं बेटा कौन इसका आंसर दे सकता है, कौन कौन इसका आंसर बता सकता है मेरे भाई। बेटा हो गई साइड, ओके करिएगा मेरे भैया, बेटा करिए जल्दी से मेरे भैया। ठेकेदार, थानेदार या ठेकेदार है भाई, मेरे भैया ठेकेदार, करिएगा बेटा जल्दी से करिएगा इस वाले क्वेश्चन को। बहुत बढ़िया बेटा, शानदार शानदार शानदार, जबरदस्त। देखिएगा बेटा बहुत बढ़िया बेटा, नहीं चलेगी रोशनी। देखो एक रेल लाइन को बिछाने के लिए पीछे तीन महीने, बेटा तीन महीने का मतलब नब्बे दिन, एक महीने में तीस दिन, तो बेटा पिछहत्तर मजदूर लगा दिए उसने नब्बे दिन के लिए। कितने दिन के लिए बेटा, नब्बे दिन के लिए। अब नब्बे दिन के लिए मान ली एक यूनिट सड़क बन गई, एक माली बनानी है। अब आपात स्थिति आ गई, आपात स्थिति में मान ली मतलब एक्स मजदूर बढ़ाई उसने और अठारह दिन में काम को पूरा करा। तो अब आप अगर सॉल्व करेंगे मेरे भैया, अट्ठारह पंजे नब्बे, पांच पच्चे पच्चीस और सात पंजे पैंतीस और दो बेटा तीन सौ पिछहत्तर बराबर कितने हो गए एक्स।
अब x की वैल्यू 375 है बेटा, व्यक्ति कितने बढ़ाए, मतलब टोटल व्यक्ति हैं, तो 375 में से आप 75 माइनस कर देंगे तो कितने एक्स्ट्रा व्यक्ति और चाहिए मेरे भैया? आपको 300 एक्स्ट्रा व्यक्ति और चाहिए, 325 नहीं मेरे बेटा, 300 और आपको चाहिए। ओके, कितने चाहिए मेरे भैया? 300 चाहिए। रिक्वायर्ड, जो आपको रिक्वायर्ड है, जो आपको आवश्यकता है, वो कितने मजदूरों की है बेटा? 300 मजदूर और लगा दोगे ना, तब जाकर के कहीं पे ये काम 18 दिन में पूरा हो पाएगा। ओके, बहुत बढ़िया बेटा, जल्दी से बताइएगा, फिर हम बेटा अपने आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ठीक है, बहुत देखो 375 बेटा तुम बता जो रहे हो वो गलत बता रहे हो। ओके, 375 नहीं आंसर आएगा बेटा 300, क्योंकि 375 है टोटल व्यक्ति, टोटल में 75 तो ऑलरेडी थे ही, तो 300 आपको और चाहिए, तब जाके सड़क 18 दिन में बनेगी। ठीक है ना। देखिएगा बेटा आगे देखिए, ये रहा आपके सामने एक और बेहतर शानदार और जानदार और सभी का बेहतर सवाल एक आपके सामने। क्या है सवाल? आप इस सवाल को सबसे पहले देखो, आपका देखो सबसे पहली चीज होता है बेटा किसी भी सवाल की रीडिंग करना, और रीडिंग बहुत अच्छे से, और रीडिंग करने के साथ साथ उस पर बेटा चिंतन भी करते रहना है। ठीक है, तभी बेटा आप क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे बेहतर तरीके से। और उस पर कंसेप्ट पर आपने काम किया होगा, कंसेप्ट पर आप काम कर ही रहे हैं, तो उसी कंसेप्ट को बेटा लेकर के चलेंगे। जैसे कि अगर मैं इस बात करूं, एक ठेकेदार ने एक मजदूरों का अपने यहाँ इस शर्त पर नौकरी दी, उससे कहा भाई मेरे पास नौकरी कर ले, लेकिन शर्त एक है, उपस्थित होने वाले दिन, जिस दिन मेरे यहाँ पर तू उपस्थित रहेगा, प्रेजेंट रहेगा, उस दिन दूंगा मैं पिछहत्तर रुपया तुझे। कितने रुपए दूंगा बेटा? पिछहत्तर रुपया दूंगा। ठीक है, पिछहत्तर रुपया दूंगा, किंतु अनुपस्थित रहने पर न केवल उसकी मजदूरी कटेगी बल्कि बल्कि उससे बेटा उल्टे पंद्रह रुपए प्रतिदिन के हिसाब से जुर्माना अदा करना होगा। कितना बेहतर सवाल है। ठीक है, फिर कह रहा यह बीस दिन के पश्चात ठेकेदार ने मजदूर को ग्यारह सौ चालीस रुपया दे दिए, उसकी मजदूरी ग्यारह सौ चालीस रुपए बनी, तो बेटा कितने दिन के लिए कार्य से अनुपस्थित रहा? मतलब क्या वो तीन दिन के लिए रहा, क्या चार दिन के लिए रहा, क्या बेटा पांच के या क्या दो के लिए रहा? ठीक है, आपकी क्लास नहीं मिल रही थी यूट्यूब पर बेटा, अब तो मिल गई ना माही गौतम। ठीक है, अब देखिएगा बेटा इस सवाल पर चर्चा कीजिएगा। क्या कह रहा है सवाल को देखो बेटा, एक ठेकेदार ने एक मजदूर को अपने यहाँ इस बात पर रख लिया कि अगर आप हमारे यहाँ काम करोगे तो आपको सेवेंटी फाइव रुपीज देंगे हम, पिछहत्तर रुपये दिए जाएंगे, लेकिन अगर आप काम पर नहीं आए, अनुपस्थित रहे, तो आपको पंद्रह रुपये काट लिए जाएंगे जुर्माने के तौर पर आपके। और बीस दिन के पश्चात, बीस दिन के पश्चात बेटा उसने केवल और केवल आपको चौदह सौ चालीस रुपए दिए, तो मजदूरी से चौदह सौ चालीस रुपए मिली। मान ली ऐसे समझो, अगर बेटा उसने एक्स दिन तक मजदूरी की तो पै, पैसे कितने मिलेंगे बेटा? पिछहत्तर एक्स। मान ली एक्स दिन वो प्रेजेंट रहा, एक्स दिन क्या रहा मेरे भैया? प्रेजेंट रहा, एक्स दिन वो अनुपस्थित रहा, उपस्थित रहा, सॉरी। अगर एक्स दिन तक उपस्थित रहा तो अब एक बात बताइएगा, अगर एक्स दिन तक अनुपस्थित रहा तो पिछहत्तर एक्स रुपए मिलते प्लस मेरे भाई। अब टोटल 20 दिन काम करा, इसका मतलब 20 माइनस एक्स दिन उसने मेरे भैया क्या नहीं करा, मजदूरी नहीं की। टोटल कितने रुपए मिलेंगे? पंद्रह, बराबर किसके हो गए बेटा? पंद्रह, ग्यारह सौ चालीस के। पहले मैं आपको केवल और केवल बेटा इसे बेसिक से समझा रहा हूं, बिल्कुल इसे बेसिक से समझा रहा हूं। देखो बेटा और समझ लो बेसिक से इसे। मैंने माना कि एक्स दिन तक मेरे भैया वो प्रेजेंट रहा, अनुपस्थित रहा, सॉरी उपस्थित रहा। एक्स दिन तक क्या रहा मेरे भाई? वो उपस्थित रहा। टोटल कितने दिन काम करा मेरे भैया? 20 दिन। अगर 20 में से एक्स दिन उपस्थित रहा तो उसे पिछहत्तर रुपए मिलते हैं। ओके, और दूसरी चीज, इसका मतलब 20 माइनस एक्स दिन उसने काम नहीं करा तो उसे 15 रुपए ही काटे जाएंगे उसके। क्या होंगे बेटा? उसके 15 रुपए काटे जाएंगे। इतने दिन रहे माइनस बराबर कितना बेटा? 1140 के। सॉल्व कर लो बेटा, बस इतना सवाल है ये। देखो बेटा ये कितना होगा? सेवेंटी, सेवेंटी फाइव एक्स माइनस का पंद्रह दूनी कितने हो गए? तीस, तीन सौ माइनस माइनस प्लस कितने हो गए बेटा? पंद्रह एक्स बराबर कितने हो गए? ग्यारह सौ चालीस। ठीक, अब देखो पिछहत्तर और पंद्रह कितने हो गए भैया? आप कहोगे जी पिछहत्तर और पंद्रह होते हैं नब्बे एक्स। ठीक, ये माइनस के हैं तीन सौ, इधर आगे प्लस के, तो देखो ग्यारह सौ चालीस प्लस तीन सौ जीरो चार तीन और एक चार, चौदह सौ चालीस हो गए। और चौदह सौ चालीस जीरो से जीरो, एक्स से काटोगे कितना आ गया भैया? एक्स बराबर सोलह निम्न एक सौ चौवालीस। इसका मतलब अगर उपस्थित रहा है वो सोलह दिन, तो आपका बेटा अनुपस्थित कितने दिन रहा है वो? चार दिन। कितने दिन रहा है मेरे भैया? चार दिन रहा है। इसका मतलब चार दिन उसने मजदूरी नहीं की है। कितने दिन मजदूरी नहीं की बेटा? चार दिन मजदूरी नहीं की है उसने। ओके, बहुत बढ़िया बेटा। बताइएगा इस वाले सवाल को आप सभी के बेटा समझ में आ गया? जल्दी बताओ भैया, आ गया समझ में आप सभी के भैया? प्रणाम भाई, जल्दी बताओ आप सभी मेरे भाई बहन। बहुत बढ़िया बेटा, दीपू, अनीता, अमित, नीरू, बहुत अच्छे बेटा। मिस्टर युवराज, सतीश जट, शानदार बेटा, शानदार। विशाखा, बहुत अच्छे। राकेश, बहुत अच्छे बेटा, शानदार। तो इसका मतलब सोलह दिन उसने काम करा, चार दिन काम नहीं किया बेटा। अच्छा बेटा अमित शर्मा, अरे कुछ नहीं है भैया, देखिएगा कैसी बातें कर रहे हैं आप। ये रहा आपके सामने एक और शानदार सवाल। सर जी आप पहले बेसिक फार्मूला फिर ट्रिक बताया कीजिए जिससे एक्स वाई बेटा एक्स वाई। मेरे भैया राज बहादुर, मेरे दोस्त, मेरे चीते, ठीक है, इसमें बता क्या फार्मूला बताना है। इस ये बेसिक ही तो है बेटा, बेसिक है ये, ठीक, ये बेटा बेसिक ही तो है, इसमें ट्रिक कहां लगी है?
अच्छा ठीक है बेटा, टी डब्ल्यू के लाडला, माँ का लाडला बिगड़ गया। बताइएगा बेटा इसका आंसर क्या आएगा। ओके बेटा, कोई दिन कोई दिक्कत नहीं है पंडित जी, देखिएगा भैया शानदार बेटा शानदार। ये क्या कह रहा है, कुछ व्यक्ति मिलकर प्रतिदिन नौ घंटे कार्य कर किसी कार्य को चौबीस दिन में पूरा कर सकते हैं। ध्यान से देखो, किसी व्यक्ति हैं मिलकर बेटा नौ घंटे कार्य करके किसी काम को चौंतीस दिन में कर सकते हैं। यदि व्यक्तियों की संख्या को चालीस परसेंट कम कर दिया जाए, मतलब अगर टोटल बेटा जो भी थे जो भी थे उसका बेटा चालीस परसेंट कम कर दिया, तो शेष व्यक्तियों को इक्यावन दिन में उसी कार्य को पूरा करने के लिए प्रतिदिन कितने घंटे कार्य करना पड़ेगा बेटा? सर लड़के चीते हैं, अच्छा लड़कियां शेरनियां हैं, ठीक है ओके, जल्दी बताओ भाई, इस क्वेश्चन को आप सभी सॉल्व करेंगे जल्दी से बेटा। इससे पहले वाले चैप्टर में कोई भी फार्मूला, हाँ बेटा इसमें फार्मूला ही नहीं है बेटा राज बहादुर, ठीक है बेटा, फार्मूला होता तो मैं आपको नहीं बताता क्या? ओके ऐसा नहीं है मेरे दोस्त। अखबर आई है, बहुत अच्छे बेटा प्रीति सिंह शानदार, बहुत अच्छे बेटा शानदार जबरदस्त। Ramakant very good, Neha, Deepa Maurya very good, शानदार शानदार जबरदस्त। अच्छा ये बात है अर्जुन, अर्जुन नाम के अनुसार आप काम नहीं कर रहे हैं, ठीक है। गुरुजी मेरे से नहीं हो रहा आज, कोई दिक्कत नहीं है, ओके। इतना कठिन सवाल, अरे कठिन नहीं है, आपको दिख रहा है बेटा। रूपा सर मेरा कमेंट नहीं दिख रहा, दिख रहा है बेटा आपका कमेंट। देखो कुछ व्यक्ति मान ली बेटा, हमने मान लिया एक्स व्यक्ति थे जो स्टार्टिंग में काम पर लगाए, वो नौ घंटे प्रतिदिन काम कर रहे थे और चौंतीस दिन में बेटा उस काम को वो पूरा कर रहे थे। भाई कोई दिक्कत है? एक्स व्यक्ति थे, नौ दिन तक काम कर रहे थे, नौ घंटे प्रतिदिन, चौंतीस दिन तक काम कर रहे थे। ओके आगे आ जाइएगा बेटा, इक्वल। अब क्या कह रहा है, यदि व्यक्तियों की संख्या को 40 परसेंट कम कर दिया जाए, मान ली बेटा टोटल पहले एक्स ही व्यक्ति थे, 40 परसेंट कम कर दिया तो 60 बचे, एक्स गुणा मतलब बेटा 60 बटे सौ, आप इसे सॉल्व कर सकते हैं, 20 या 60, 20 पंजे 100, बोले तो मेरे भैया तीन एक्स बटे पाँच, कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं बेटा, कोई समस्या नहीं है। तो शेष व्यक्ति को इक्यावन दिन में, कितने दिन में मेरे भैया, इक्यावन दिन में उसी कार्य को पूरा करने के लिए प्रतिदिन कितने घंटे, मतलब कितने घंटे काम करना होगा, कितने घंटे काम करना होगा ये आपको बताना है भैया। सत्रह दूनी चौंतीस, सत्रह ती इक्यावन, तीन तिया नौ से नौ को निपटा दो और पांच दूनी कितना भैया दस, तो एच बराबर कितना आ गया दस घंटे।
बेटा कितना आसान, कितना बेहतर सवाल है, कितना शानदार सवाल है जो हमने बेटा चुटकियों में अपना सॉल्व कर लिया। बस क्या किया, इस सवाल की हमने भैया लैंग्वेज को पढ़ा, इसकी भाषा को पढ़ा और भाषा के साथ साथ जैसे ये कहता रहा मैं बेटा वैसे ही करता रहा। ठीक है, कुछ हमने एक्स्ट्रा अपनी तरफ से कुछ नहीं किया। ओके, कुछ व्यक्ति मान लीजिए एक्स व्यक्ति थे, नौ घंटे प्रतिदिन काम कर रहे थे, चौंतीस दिन तक काम कर रहे थे। अगर बेटा व्यक्तियों की संख्या चालीस परसेंट कम हो जाती तो साठ परसेंट बचते। एक्स गुणा साठ बटे सौ, एक्स गुणा साठ बटे सौ, बीस ते साठ, बीस पंजे सौ, तीन एक्स बटे पांच, इक्यावन दिन तक काम करें तो बेटा कितने दिन में उस कितने घंटे काम करें जो काम इक्यावन दिन में निपट जाए, तो काम में दस घंटे करना होगा। ओके बेटा, ठोक ठोक, बहुत अच्छे बेटा। ठीक है, गुरुजी गलत हो रहे हैं बेटा, कोई दिक्कत नहीं है, पहली बार पढ़ रहे हो। आगे देखिएगा क्वेश्चन नंबर पांच। लेकिन ये सवाल बेटा अपने आप में बेहतर सवाल है, शानदार सवाल। जैसे कि मैंने आपसे बेटा वादा किया था, मैं अपने वादे को निभा रहा हूं कि मैं बेटा आपको हर एक chapter zero to hero level तक या टॉप लेवल तक लेकर के चलूंगा, और वही बेटा मैं आपके साथ कर रहा हूं। ठीक है, ठीक। जैसे कि मैंने आपसे कहा बेटा पेपर का लेवल हार्ड भी बने तब भी हमें कोई प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि हम अपनी तैयारी इतनी बेहतर तरीके से करके चलेंगे, इतनी शानदार तरीके से करके चलेंगे कि हमें पेपर से मतलब ही नहीं है कि एग्जामिनर क्या सोच रहा है। ठीक है ना, तो आप बेटा उस चीज को लेकर के चलें बस। एक्स कहाँ गया बेटा? अच्छा देखो एक्स कहाँ गया, ओ बड़ी बुरी भाव, जो तो बड़ो बुरो भाव, एक्स कहाँ गो, एक्स से एक्स जो कट गो। ठीक है ना, एक्स एक्स कट गया बेटा। ओके मेरे भाई, ओके बेटा, टेंशन ना लो। आगे देखिएगा इस वाले क्वेश्चन को। ठीक है, अब देखिएगा बेटा, एक कार्य को 18 व्यक्ति प्रतिदिन 7 घंटे कार्य करके 32 दिनों में कार्य पूरा कर सकते हैं। उसी कार्य को 14 व्यक्ति प्रतिदिन 8 करके कितने दिनों में पूरा कर सकते हैं? ये और आपके सामने बेटा एक सवाल है बेहतर। देखिएगा, किसी कार्य को बेटा 18 व्यक्ति, 18 व्यक्ति 7 घंटे प्रतिदिन काम करके 32 दिनों में किसी काम को बेटा वो कर सकते हैं, तो उसी कार्य को 14 व्यक्ति प्रतिदिन 8 घंटे कार्य करके कितने दिन में सॉल्व कर सकते हैं? क्या ही टेंशन है भाई, क्या ही टेंशन है। सात से काट लो, सात दूनी चौदह, आठ दूनी सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, अठारह दूनी छत्तीस, तो कितना आ गया मेरे भैया? छत्तीस दिन। इसका करेक्ट आंसर थर्टी सिक्स छत्तीस दिन इसका आंसर करेक्ट। शानदार जानदार सवाल अपना बेटा। ओके, अब आगे देखेंगे मेरे भाई, अब आप आगे देखेंगे, टेंशन नहीं लेंगे। ओके, अब मैं आपको कराता हूं बेटा कार्य और मजदूरी पर आधारित सवाल। ठीक है, अब हम इसको कार्य और मजदूरी वाले कुछ टाइप के सवाल होंगे उन्हें देखेंगे। ठीक है, देखिएगा बेटा, ये आपका यहां से स्टार्ट होता है work and wages, work and wages, कार्य और मजदूरी। बेटा कार्य और मजदूरी में एक्स्ट्रा कोई दिमाग नहीं लगाना, ना एक्स्ट्रा कुछ है इसमें, बस इसमें एक ध्यान रखना है कि आपको जो मजदूरी मिलेगी बेटा वो क्षमता के अनुसार मिलेगी। किसके अनुसार? क्षमता के अनुसार। मतलब कहने का ये हुआ, जिस व्यक्ति की जितनी क्षमता होगी उस व्यक्ति को उतना ही बेटा क्या मिलेगा, पैसा मिलेगा। हफ्ते में एक दिन पढ़ाए गए सभी पाठों का रिवीजन या बेटा प्रैक्टिस या मैराथन करवा दीजिएगा। ओके बेटा राज बहादुर, आपकी बातों को हम पानी देंगे, ठीक है ना, टेंशन काहे लेते हैं। ओके बेटा, ओके देखिएगा बेटा, अब मैंने क्या बताया बेटा, कार्य मजदूरी में एक्चुअल में हमें काम करना है किस पर, क्षमता पर। मैंने आपको एक बात भी बताई थी कि जब भी कभी मेरे बेटा, मेरे दोस्त, आप कभी भी जब भी पूरे time and work का चैप्टर के सवाल सॉल्व करो, अपना पूरा फोकस रखो किस पर, क्षमता निकालने पर। अगर क्षमता निकाल ली बेटा तो आपको कोई समस्या, कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं होगी। ठीक, देखिएगा जैसे कि ये है सुमन, ये है सुमन, एक कार्य को बेटा तीन दिन में कर सकती हैं, और दूसरी है बेटा सुमति, सुमति वो उसे दो दिन में कर सकती हैं। टोटल काम बेटा छह, तीन दूनी छह और दो तिया छह। अब यहां से देखिएगा मेरे भैया, उनको कुल 150 रुपए मिलते हैं। कितने रुपए मिल रहे हैं बेटा? 150, खाली पचास, एक सौ पचास रुपए। तो सुमन का क्या भाव होगा भाई? टोटल दोनों की कार्य क्षमता कितनी है? पांच, और पांच किसके बराबर बेटा? 150 के बराबर। मैंने क्या बताया कि ये मजदूरी किसके अनुसार मिलेगी? कार्य क्षमता के अनुसार। तो 150 रुपए की वैल्यू बेटा पांच, किसकी पूछ रहा है बेटा? सुमन की। सुमन की कितनी है? दो, तो गुणा कितना मेरे भैया? दो, पांच तिया पंद्रह तीस, और तीस दूनी कितना बेटा? साठ। तो कितने रुपए मजदूरी मिलेगी उसको बेटा? 150 में से 60 रुपए मिलेंगे। कितने रुपए मिलेंगे मेरे भैया? 60 रुपया मिलेंगे। बताओ जल्दी से आंसर। कोई दिक्कत नहीं बेटा, यहां तक कोई समस्या नहीं। ओके ठीक है बेटा, शानदार। ओके ओके ओके, आगे देखिएगा बेटा ये सवाल, इस सवाल को आप टाइम लीजिएगा जल्दी से और मुझे इस सवाल का सॉल्यूशन बताइएगा, इसका आंसर क्या होगा।
हर्ष चौधरी जाट, कुछ नहीं है इन बातों में कि गर्लफ्रेंड बनोगी नहीं बनोगी, ठीक है बेटा, पढ़ लो। मैंने तुम्हें पहले भी बताया था बेटा, वो जमाने लद गए, ठीक है, कि लव is blind. अब बेटा उसके चश्मा लग चुके हैं, वो सारी चीज़ें देखता है। तो सबसे पहला ही आपका काम बेटा जॉब लेने का है, पहले आप जॉब लीजिएगा, ठीक है, उसके बाद बेटा सारी चीज़ें अच्छी लगती हैं। आप रियल में जियो, वास्तविकता में जियो बेटा, रील में नहीं। वो रील एक अलग होती है देखो मूवी में, ठीक है ना, वो मूवी है बेटा, ये रियल में जी रहे हैं आप, ठीक है ना। देखिएगा बेटा, ये आप हीरा ठाकुर फिल्म नहीं देख रहे हैं बेटा, ठीक है, कि आप एक बस लेंगे, बहुत बड़े मालदार हो जाएंगे, ठीक है, आपकी बीवी कलेक्टर बन जाएगी, ओके। तो बेटा इन बातों में नहीं है कुछ भी। तो आप ही ना तो हीरा ठाकुर हैं आप, ठीक है ना, तो अमिताभ बच्चन हैं किस कौन सी फिल्म के, ठीक ना, आपकी बीबी आते ही एकदम कलेक्टर बन जाएगी, ओके, ना ही आप बेटा मजदूरी कर पाओगे। तो ऐसा है बेटा, पढ़ाई पर ध्यान दो तो बहुत अच्छा रहेगा, ठीक है। सोनी मैक्स टीवी नहीं देख रहे हैं आप, टारगेट विद Ankit पर पढ़ रहे हैं, time and work बेटा, वर्क एंड वेजेस पढ़ रहे हैं, ठीक है। अब देखिएगा बेटा, ए ने अकेले काम किया होता तो वह काम को करने के लिए बेटा तिरसठ घंटे लेता। कितने घंटे लेता मेरे भैया? तिरसठ घंटे, ठीक है, ओके, बहुत अच्छे। बी का हिस्सा क्या होगा अगर ए और बी एक साथ बेटा काम को छत्तीस दिन में निपटा देते हैं? कितने दिन में मेरे भैया? छत्तीस दिन में निपटा सकते हैं। हमें बी की पहले तो टोटल इनका एलसीएम लो बेटा, छत्तीस का और तिरसठ का कितना होगा बेटा? नौ चौक छत्तीस, नौ सत्ते तिरसठ। बेटा कराएंगे, टेंशन ना लो। देखो अगर एलसीएम लेना है तो इसका कितना हो जाएगा, देखो ये हो गया नौ सत्ते तिरसठ और ये होगा बेटा नौ चौक छत्तीस, तो नौ तो एक बाहर आएगा इनका, तो नौ गुणा चार गुणा सात, ऐसे लिख लो, नौ चौक छत्तीस गुणा सात लिख लो बेटा, इसको लिख लो नौ गुणा छत्तीस गुणा सात, या ऐसे कर लो, टेंशन ना लेनी है तो भाई नौ गुणा सात गुणा चार, मत करो मल्टीप्लाई, काहे टेंशन, ठीक है। देखो नौ से काटोगे नौ सत्ते तिरसठ गया, चार बचे, नौ चौक छत्तीस गया तो कितने बचे बेटा? सात बचे। अब आप एक बात बताओ, ए और बी दोनों की इफिशियंसी सात है, उसमें ए की चार है तो बेटा बी की कितनी है तीन। हमें टोटल कितने दे रखे हैं बेटा? पांच हजार नौ सौ पचास रुपए, पांच हजार नौ सौ पचास रुपए दे रखी है किसकी वैल्यू? सात की। बेटा वी की पूछ रहे तो गुणा कितनी करोगे भैया? तीन। कितनी गुणा करोगे? तीन। अब सात से काट लो, सात अट्ठे छप्पन और सात पंजे पैंतीस, जीरो। बेटा जीरो की जीरो, पांच दिए पंद्रह का पांच यहाँ से लेकर आठ थे चौबीस और एक पच्चीस, तो बेटा पच्चीस सौ पचास रुपये इसका answer, two double five zero. हाँ कल से बेटा, क्योंकि कल कभी आती नहीं है, पढ़ाई तो आज से ही शुरू करनी होगी, ठीक है, ओके। <laughs> ठीक है, सही है बेटा, आगे होगा सभी के समझ में। पच्चीस सौ पचास जिसका आंसर था उनका ठीक था बेटा, बहुत अच्छे शानदार, कोई टेंशन नहीं लेना। अब आगे बढ़ते हैं बेटा, ठीक है। अब देखिएगा बेटा, देखिएगा बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, राज बहादुर तालिका वाले कराएंगे बेटा, टेंशन काहे लेते हैं। पहले आपको ये time and work वाली सीरीज कंप्लीट करा दूं, उसके बाद बेटा time and work वाली सीरीज कंप्लीट कराने के बाद अगर बाज की तरह उड़ान भरना है तो इन तितलियों के पीछे मत पड़ो बेटे। हाँ देखिए बेटा मित्र, देखिए देखिएगा बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन। ए और बी ने किसी कार्य को पैंतालीस सौ रुपये में ठेका लिया। ए अकेले इस काम को आठ दिन में बेटा, बी बारह दिन में और सी इसको और सी की सहायता से चार दिन में पूरा कर लिया। तब ठेके की धनराशि में बेटा सी का भाग कितना है? ठीक है, सी का भाग देखना है बेटा। ए ने अकेले काम करा आठ दिन तक, ठीक है बेटा, बी ने अकेले काम करा बारह दिन तक। अगर वो सी के साथ मिल जाते हैं दोनों तो काम को निपटा देते हैं वो चार दिन में। एलसीएम बेटा कितना? चौबीस, आठ तिया चौबीस, बारह दूनी चौबीस और चार छिंग चौबीस, चार छिंग बेटा कितने? चौबीस। अब देखो कोई दिक्कत नहीं बेटा, ए की वैल्यू कितनी है? तीन, बी की कितनी है? दो, तो सी की कितनी बची? एक, तीन दो पांच और एक छह हो गए मेरे भैया। अब आगे समझो बेटा, मैंने क्या बताया, टोटल इफिशियंसी के अनुसार पैसे बटेंगे। टोटल पैसे कितने? पैंतालीस सौ रुपए। कितने मेरे भैया? पैंतालीस सौ रुपए। तो पैंतालीस सौ रुपए टोटल इफिशियंसी कितनी है मेरे भाई? छह। और सी की पूछ रहा है तो सी की इफिशियंसी कितनी है बेटा? एक, तो गुणा एक, छह से काट दो मेरे भैया, छह सत्ते बयालीस है ना, छह सत्ते बेटा बयालीस, बचे तीन, छह पंजे तीस, तो बेटा सात सौ पचास रुपये आएगी, सेवन फिफ्टी, सात सौ पचास रुपये मजदूरी आएगी आपकी। जो बेटा आ रही है मजदूरी, आप जो मजदूरी बता रहे हैं बाईस सौ पचास, बाईस सौ पचास, बाईस सौ पचास, वो आप गलत बता रहे हैं, ठीक है। तो बाईस सौ पचास नहीं है इसका आंसर, इसका आंसर बेटा साढ़े सात सौ, ठीक है, ओके। हाँ बहुत बेटा, आगे देखिएगा बेटा, नेक्स्ट सवाल नंबर दस आपके सामने, बेहतर और शानदार सवाल। हर्ष भाई पढ़ाई पर ध्यान दो अब, ठीक है। देखिएगा बेटा क्या बताना है दीक्षा चौबे, दीक्षा चौबे क्या बताना है बेटा? देखो मैंने बताया ए की आठ दिन में, बी बारह दिन में, सी की सहायता से वो चार दिन में, एलसीएम चौबीस, आठ ते चौबीस, बारह ते चौबीस, चार छः चौबीस, तीनों की एफिशिएंसी छः, ए की इसमें बेटा तीन है, बी की दो है, तो सी की एक बची, तो छः की वैल्यू पैंतालीस सौ, सी की ए पूछ रहा है तो मल्टीप्लाई। मैंने क्या बताया बेटा, मजदूरी कार्य क्षमता के अनुसार बढ़ती है और कार्य क्षमता के अनुसार ही आपको बांटनी है बेटा, ठीक है। बताइएगा बेटा इस वाले क्वेश्चन का आंसर। देखो स्टैनी और पाल एक कार्य को अट्ठाईस हजार आठ सौ में तय करते हैं। उन्होंने कह दिया कि बेटा अट्ठाईस हजार आठ सौ रुपये में हम काम को पूरा कंप्लीट कर देंगे। उन्होंने एक अकेला कार्य छत्तीस दिनों में पूरा कर सकता है और दूसरा बेटा अड़तालीस दिनों में कर सकता है। एक विशेषज्ञ की मदद लेकर वे काम को बारह दिन में पूरा कर देते हैं, तो उस विशेषज्ञ को कितना पारिश्रमिक दिया? तो बेटा एक बताओ, एक माली स्टैनी था, उसने बेटा अड़तालीस दिन में काम कर सकता था। जो दूसरा पॉल था बेटा वो कर सकता था, सॉरी एक है बेटा छत्तीस दिन में, दूसरा है मेरे बेटा अड़तालीस दिन में। स्टैनी और पॉल और एक विशेषज्ञ मान लो कोई भी एक्सपर्ट है बेटा वो बारह दिन में। एलिशियम ले लो छियानवे, तो छियानवे बेटा बत्तीस से तो नहीं कटेगा, अड़तालीस दूनी छियानवे, छत्तीस से नहीं कटेगा ना, छत्तीस दूनी बहत्तर। Time and work के बाद बेटा पाइप टंकी चलेगी, ठीक है। एलसीएम ले लो बेटा इनका, भाई इनका तो छियानवे ही आ जाएगा, अड़तालीस ही आ जाएगा, अड़तालीस का और छत्तीस का देख लो बेटा, एलसीएम देखो छत्तीस का, अड़तालीस का और बारह का बेटा आंसर। सर जी मैं छोटा बच्चा हूँ, छोटा बच्चा जान के ना तुम आंख दिखाना रे। बताइएगा बेटा कितना आएगा बेटा एलसीएम इसका, बताइएगा बेटा एलसीएम कितना आएगा। तो देखो छत्तीस अड़तालीस दूनी छियानवे और अड़तालीस तिया कितने होते हैं, आठ तिया चौबीस, चार तिया बारह, एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस बेटा। छत्तीस दूनी बहत्तर दूनी चौवालीस, अड़तालीस तिया, और यहाँ कितना आ गया बेटा ये बारह आएगा, क्योंकि बारह बारी में एक सौ चौवालीस। तो बेटा इसकी वैल्यू कितनी आ गई चार, इसकी कितनी आ गई तीन, तो इसकी कितनी बची पाँच। तो टोटल जो अट्ठाईस हजार आठ सौ रुपया है मेरे भाई, अट्ठाईस हजार आठ सौ जो रुपया है ये किसकी वैल्यू है बारह की। किसकी वैल्यू पूछ रहा है बेटा इसकी, एक्सपर्टाइज की, बारह, पांच की वैल्यू। बारह दूनी कितना बेटा चौबीस, और बारह चौक अड़तालीस, और चौबीस पंजे एक सौ बीस और दो जीरो ये बची, तो आंसर आ गया बेटा बारह हजार रुपया। Fourth option is the correct answer बेटा। चौदह नहीं बेटा बारह हजार आएगा, सोलह हजार आठ सौ नहीं आएगा सौरभ।
ओके बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिएगा बेटा, क्वेश्चन नंबर ग्यारह को आप देखो, हर एक सवाल में बेटा एक ही चार चीजें चल रही हैं, ठीक है, वही चीजें चल रही हैं और हम कर क्या रहे हैं, हम मजदूरी को उसकी कार्य क्षमता निकाल रहे हैं और कार्य क्षमता के अनुसार ही बांट रहे हैं। और वही चीज मैंने आपको स्टार्टिंग में बताई भी बेटा कि कार्य क्षमता के अनुसार ही आपकी मजदूरी बढ़ती है। बेटा पांच कैसे आया रेखा, बहुत अच्छी बात पूछी आपने, पांच कैसे आया। देखो आ, इसका स्टैनी की, पॉल की और जो एक्सपर्टाइज है उनके साथ एक विशेषज्ञ है। अगर बेटा इसकी वैल्यू चार है स्टेपनी की और इसकी पॉल की बेटा तीन है, तो इसकी टोटल बारह है, तो बारह में से बेटा ये पांच बजी, चार और तीन सात, और बारह में सात घटाए तो पांच बचा, ये पांच ही पूछ रहा है। ठीक है बेटा, कोई दिक्कत नहीं है, फेयर लवली ऐसे ही। अच्छा <laughs> देखिएगा बेटा ये रहा, तीन व्यक्ति हैं मेरे भैया, एक कार्य को बारह सौ रुपये में पूरा करने के लिए कार, करार करते हैं, उन्होंने ठेका ले लिया। उनमें पहला व्यक्ति उस कार्य को आठ दिन में, दूसरा व्यक्ति बारह दिन में और तीसरा व्यक्ति सोलह दिन में पूरा कर सकता है। वे सब मिलकर एक चौथे व्यक्ति की सहायता लेकर उसको तीन दिन में कर सकते हैं बेटा, तो चौथे व्यक्ति को कितनी राशि मिली? ठीक है, ओके बेटा, बहुत अच्छी बात है दीक्षा, ऐसा ही करना भी चाहिए आपका। वेल डन बेटा, शानदार। ठीक है, बहुत अच्छे बेटा, जल्दी से करिएगा इस वाले क्वेश्चन को, शानदार भाई। मेरे भाई क्रिमिनल, नाम भी क्रिमिनल, काम भी क्रिमिनल। अरे पढ़ लो मेरे भैया, पढ़ लो, बहुत अच्छे बेटा। देखो तीन व्यक्ति हैं, मान ली ए है बेटा, वो किसी काम को बेटा आठ दिन में, दूसरा व्यक्ति मान ली बी है बेटा बारह दिन में, तीसरा व्यक्ति सी है काम को बेटा सोलह दिन में, और चौथे व्यक्ति की सहायता से बेटा काम को वो तीन दिन में, मतलब ए बी सी और डी बेटा कितने दिन में काम को चार दिन में। तो एलसीएम कितना लोगे बेटा अड़तालीस। अगर अड़तालीस है तो भैया अब सवाल को यहां से एक डंडा और खींच लो, आठ चिंग अड़तालीस, बारह चौक अड़तालीस, सोलह ती अड़तालीस और बारह चौक अड़तालीस भैया, ऐसी होगा ना बेटा। तीन दिन है, हाँ सॉरी चार नहीं है, ये है तीन दिन। कितने दिन है बेटा ये तीन दिन, तो यहाँ कितना आएगा सोलह दिन। इसका मतलब बेटा टोटल वैल्यू कितनी आई सोलह, टोटल वैल्यू है सोलह, मतलब टोटल एफिशिएंसी सोलह, किसके बराबर बेटा बारह सौ के बराबर। अब टोटल एफिशिएंसी अगर सोलह है तो आप एक बात बताओ मेरे भैया, मेरे दोस्तों, मेरे चीतों, ए की वैल्यू अगर छह है, बी की चार, <laughs> सी की तीन है, छः चार दस तीन तेरह, और इसकी कितनी बची? तीन सोलह बची बेटा। तो यहाँ तीन की वैल्यू आपको निकालनी है। अगर आपको यहाँ से सॉल्व करना है तो आसान है बेटा, सोलह से काट लो चाहे, सोलह पंजे अस्सी, सोलह छः कम छियानवे, सोलह सत्ते एक सौ बारह, सोलह सत्ते एक सौ बारह बचे आठ, <clears throat> सोलह पंजे अस्सी, पाँच तीय पंद्रह, सात इक्कीस एक बाईस, बेटा दो सौ पच्चीस आंसर इसका। तीसरा option is the correct answer. Okay बेटा, तो दो सौ पच्चीस इसका करेक्ट आंसर है बेटा। देखिए बेटा आगे बढ़िएगा, क्वेश्चन नंबर अलेवन ट्वेल्व को देखिएगा। ये रहा आपके सामने एक और बेहतर और शानदार सवाल। ये कह रहा है यदि किसी फैक्ट्री में मजदूरों की संख्या में पंद्रह अनुपात ग्यारह के अनुपात में कमी हो और उनकी मजदूरी में बेटा बाईस पच्चीस की अनुपात में वृद्धि हो तो मजदूरों की कुल मजदूरी किस अनुपात में घटाई जानी चाहिए, ये किस अनुपात में बेटा घटेगी? कितना बेहतरीन शानदार सवाल है। <laughs> अच्छा बेटा क्रिमिनल <laughs> सही कह रहे हो भाई। देखिएगा बेटा इस वाले क्वेश्चन को भी जल्दी से बताइएगा इसका आंसर क्या आएगा भैया। ओके करिएगा बेटा इस वाले सवाल को, बहुत अच्छा सवाल है बेटा। ठीक है बेटा, तबीयत कनौजिया ठीक है। अच्छा, हर्ष, हर्ष के पास सभी का तोड़ है भाई, सब चीज का हर्ष के पास में क्या है, सॉल्यूशन है, लेकिन इसका अपने पास सॉल्यूशन नहीं है। पढ़ाई पर ध्यान नहीं देता है। अरे बाबले पढ़ ले, कुछ नहीं है इन बातों में, ठीक है, क्यों पढ़े हो इन चक्करों में। ओके देखो बेटा, यदि किसी फैक्ट्री में मजदूरों की संख्या, पहले जो मजदूर थे बेटा पंद्रह से हो गए ग्यारह, ठीक, और मजदूरी होगी बेटा बाईस से घटकर पच्चीस, मतलब बाईस से बढ़कर पच्चीस। अगर पहले पंद्रह मजदूर है तो बेटा बाईस रुपए मिल रहे थे, ग्यारह को बेटा पच्चीस मिल रहे, तो रेशो निकालना बहुत आसान है बेटा, पांच से कट लो, पांच तिया पंद्रह और पांच पच्चीस पच्चीस, बेटा रेशो में आमने सामने की वैल्यू कट जाती है, ग्यारह दूनी बाईस, तो तीन दूनी छः, और ये कितना आ गया बेटा पांच, तो छह अनुपात पांच इसका करेक्ट आंसर बेटा, एक आंसर, ठीक है, बहुत बढ़िया बेटा। ओके आगे देखो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बेटा तेरह करा एक धनराशि ए को इक्कीस दिन तक और बी को अट्ठाईस दिन तक मजदूरी देने के लिए पर्याप्त है, तदनुसार वही धनराशि दोनों को साथ साथ काम करने पर कितने दिनों तक मजदूरी देने के लिए पर्याप्त होगी? कितना आसान सवाल है यार, बहुत आसान सवाल है, आप इसको बेटा कर सकते हैं और जल्दी आप चुटकियों में सॉल्व कर सकते हैं। ओके ओके कीजिएगा बेटा क्वेश्चन। इंडियन में हूँ इंडियन, बहुत अच्छे बेटा, धन्यवाद। अच्छा हर्ष तुम्हारा नाम बदनाम कर रहा है अभी, हर्ष का नौचिया, ठीक कह रहे हो बेटा। करिएगा भाई, करिएगा जल्दी से, सवाल का आंसर बताइएगा। देखो कितना आसान सवाल है। अगर ए बेटा काम को इक्कीस दिन में कर सकता है, ठीक है, बी बेटा अट्ठाईस दिन में कर सकता है। अगर बेटा एलसीएम लेने में प्रॉब्लम हुआ करे ना, तो जैसे सात या इक्कीस हो गया, सात चौक अट्ठाईस, सात यहाँ का तो बेटा चार यहाँ लिख लिया करो। जरूरी नहीं है कि आप एलसीएम लो, मल्टीप्लाई करो, गुणा करो तभी आपका आएगा, नहीं। सात इक्कीस खत्म तो यहाँ का बेटा चार, अट्ठाईस तीन चौरासी, सात चौक खत्म यहाँ आ गया तीन यहाँ, तो चार और तीन कितने हो गए बेटा सात, सात से भाग कर दो, सात से सात, तो चार थे कितने बचे बेटा बारह। तो उन्हें केवल बारह दिन तक ही मजदूरी दी जाएगी बेटा केवल, अगर दोनों एक साथ मिलकर के वो काम को स्टार्ट करने लगे बेटा, ठीक है, ओके। ये बेटा सवाल है। ऐसे ना तुम्हें देखो, ये रहा बेटा आपके सामने और एक बेहतर सवाल, कीजिएगा बेटा सवाल को, बेहतर शानदार सवाल। एक पुरुष और एक महिला, एक लड़के ने मिलकर बेटा पांच दिन तक काम किया और उन्हें कुल बेटा आठ सौ रुपए की मजदूरी प्राप्त हुई। किराए पुरुष लड़के की अपेक्षा तीन गुना कार्यकुशल है बेटा, उनकी कार्य क्षमता ज्यादा है, तो लड़के की कार्य क्षमता बेटा आसान सवाल है। देखो ये है बेटा पुरुष मैन, ये है बेटा लड़का बॉय। पुरुष लड़के की अपेक्षा तीन गुना कार्यकुशल है। अगर लड़का एक काम करेगा तो पुरुष तीन काम करेगा। तो दोनों ने बेटा चार दिन तक काम किया है, पांच दिन तक काम किया है। और मैंने आपको क्या बताया है बेटा, जल्दी से इस बात को बताओ, जल्दी से इस बात को बताओ बेटा, बताओ बेटा इसका आंसर जल्दी से। बहुत अच्छे बेटा, बहुत बढ़िया, शानदार बेटा, शानदार। सर कुछ लोग टाइम पास कर रहे हैं, करने दो यार पंडित जी, तुम क्या टेंशन लेते हो। तो देखो मजदूरी जो बढ़ती है बेटा किसके अनुसार बढ़ती है, क्षमता के अनुसार। तो बेटा 800 बेटे क्षमता कितनी है मेरे भैया, चार, चार अगर क्षमता है टोटल तो चार से भाग करेंगे कितना आएगा बेटा 200। और ये 200 जो है बेटा, तो लड़के की मजदूरी कितनी है बेटा एक, लेकिन हमें ये पांच दिन की दे रखी है, एक दिन की बेटा पांच से भाग करोगे तो पांच कितना बीस, तो कितने आएंगे मेरे भैया चालीस रुपया। ये आपका आंसर आएगा। या ऐसे भी कर सकते हो, ये कार्य क्षमता इसकी एक दिन की कार्य क्षमता है, तो एक दिन की अगर पांच से भाग करोगे तो पांच चौक बीस बेटा चालीस रुपया। चालीस जो वैल्यू है बेटा किसकी है, आप ऐसे भी सॉल्व कर सकते हो, या ऐसे ही देख लो। आठ सौ रुपये बेटा मजदूरी है, चार की वैल्यू, आठ सौ की वैल्यू कितनी है? चार बेटा। तो दो सौ रुपये आई है पाँच दिन की आई तो एक दिन की आपके आंसर कर लोगे, ठीक है। जल्दी से बेटा। बेटा एसआई की क्लास कब होगी? बेटा एसआई की क्लास तो बाद में होगी, ठीक है। अब आगे देखिएगा बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, ये है आपके सामने एक और बेहतर सवाल। कोई दिक्कत नहीं बेटा, कॉल आ गया तो वो भी जरूरी है। <laughs> अच्छा हाँ सही कह रही हो रूपा, इसका आंसर बताइएगा बेटा। कोई व्यक्ति एक सप्ताह में पचास घंटे के काम के लिए दो हजार रुपये कमाता है और अतिरिक्त समय के लिए उसे नियमित दर से डेढ़ गुना भुगतान किया जाता है, और सत्ताईस और सप्ताह में बेटा तेईस सौ रुपये कमाने के लिए उसे कितने घंटे काम करना पड़ेगा? बताओ बेटा जल्दी से, बताओ बेटा जल्दी से सवाल को सॉल्व करोगे। कितने घंटे काम करना पड़ेगा बेटा? बहुत बढ़िया। आज दो बजे वाली क्लास नहीं चली थी बेटा राजकुमार। देखो यदि कोई व्यक्ति बेटा सप्ताह में पहले पचास घंटे के काम के लिए दो हजार रुपये लेता है, अगर दो हजार रुपये ले रहा है मेरे भैया, अगर दो हजार रुपये ले रहा है पचास घंटे के, तो एक घंटे कितना ले रहा है भैया? वो चालीस रुपया प्रति घंटा ले रहा है। अब कह रहा है अगर अतिरिक्त समय के लिए उसे बेटा डेढ़ गुना रुपए मिले, अतिरिक्त मतलब चालीस का डेढ़ गुना मतलब बेटा तीन बटे दो, डेढ़ गुना तो यही होगा, तो उसे कितने रुपए मिलेंगे? साठ रुपए प्रति घंटे मिलते हैं अगर वो इससे ज्यादा काम करता है। अब तेईस सौ रुपया उसे मिले बेटा, तो तेईस सौ में से दो सौ दो हजार घटा दिए तो कितने बचे बेटा? तीन सौ रुपया। और उसे कमाने के लिए कितने घंटे काम करना होगा? तो बेटा ये साठ रुपए के हिसाब से कितने घंटे और काम करना होगा? इसका मतलब उसे पांच घंटे और काम करना पड़ेगा बेटा, ठीक है। बेटा एएलपी के लिए बैच आएगा तो जरूर पढ़ाएंगे, काहे टेंशन लेते हैं। फिलहाल तो एएलपी के लिए बेटा कोई बैच नहीं चल रहा है, ओके ना। हाँ तो जब एएलपी के लिए बेटा कोई बैच है ही नहीं तो अभी आपको पढ़ा भी नहीं रहे हैं, उसमें चलेगा तो पढ़ाने में क्या है यार, टेंशन लेते हैं, ओके। देखिएगा बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं अब आगे, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन बेटा, ये आज का बेटा आपका लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। उसके बाद बेटा कल आपके हम स्टार्ट कराएंगे आपके बीस question, top twenty question. Sir आप कल कहाँ थे बेटा? कल मैं कहीं बाहर गया होता बेटा। नोटिफिकेशन अगर आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लो बेटा, वहां पर आ जाता है, ठीक है, जो यूपी पुलिस का है बेटा, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है।
देखिएगा ए बी सी बेटा किसी काम को बावन सौ नब्बे रुपये में करने के लिए लगाते हैं। माना कि और बी को बेटा उन्नीस सौ उन्नीस बटे तेईस कार्य करते हैं और बी बेटा और सी आठ बटा तेईस कार्य करते हैं। तो ए को का, आ, कितने कार्य का भुगतान किया जाना चाहिए? कितना बेटा अच्छा सवाल है। अच्छा, इस बैच को पढ़ सकते हो बेटा एएलपी के लिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जो कॉमन चैप्टर है वो सब में एक से होते हैं, जो अलग से कुछ टेक्निकल चैप्टर है वो बेटा अलग से बता देंगे बाद में, ठीक है। देखो अब यहां से समझो, एबीसी ने तीनों ने मिलकर बावन सौ नब्बे रुपए में ठेका ले लिया किसी काम को करने का। ए और बी बेटा ध्यान से समझना, उन्नीस बटा तेईस काम करा, और ध्यान से देखो बेटा बी और सी ने जो काम करा मेरे भैया आठ बटे तेईस काम करा। अब देखो इस सवाल को कितना बेहतर तरीके से आप निपटाएंगे, ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा मेरे भाई। इसका मतलब क्या है बेटा, टोटल काम है तेईस, यहां भी कुल काम कितना है तेईस। अब ध्यान से देखो, अगर तेईस काम में से उन्नीस काम बेटा बी प्लस सी ने कर दिया, सॉरी ए प्लस बी ने कर दिया, तो सी ने कितना काम करा मेरे भाई चार। मैं क्या कह रहा हूं ध्यान से देखिएगा, इस बात को ध्यान से देखिएगा। यदि ए प्लस बी ने टोटल तेईस काम में से अगर तेईस काम में से उन्नीस काम कर दिया तो सी ने कितना करा चार काम। ध्यान से देखते रहना। अगर बेटा बी प्लस सी ने टोटल तेईस काम में से आठ काम कर दिया तो बेटा ए ने कितना काम करा, आप कहोगे पंद्रह काम बचा। भैया ए का पंद्रह, सी का चार, तो बेटा बी का कितना होगा पंद्रह चार उन्नीस और चार तेईस। ए बी सी की इफिशियंसी निकल कर आ गई, कोई दिक्कत नहीं बेटा, बहुत अच्छे बेटा। टोटल इफिशियंसी कितनी है तेईस, तो पांच बावन सौ जो नब्बे वैल्यू है वो किसकी है तेईस की। किसका पूछ रहा है बेटा ए का, तो ए का कितना करोगे पंद्रह, तो तेईस दूनी कितना मेरे भैया छियालीस, और तेईस ती उनहत्तर, और गुणा करोगे जीरो, पंद्रह ती पैंतालीस का पांच हासिल चार, पंद्रह दूनी तीस और चार कितने हो गए बेटा चौंतीस। तो उसे कितने रुपए मिलेंगे मेरे भैया चौंतीस सौ पचास रुपए मिलेंगे। कितने रुपए मिलेंगे बेटा चौंतीस सौ पचास रुपए मिलेंगे बेटा, ठीक है। अब बताइएगा बेटा, बहुत शानदार पढ़ाते हो गुरुजी, धन्यवाद बेटा। और बताइएगा, तो आज आपके लिए बेटा कार्य मजदूरी भी मैंने कंप्लीट करा दी, ठेकेदारी वाले सवाल भी करा दिए। कल आप मेरे सभी दोस्त जुड़ना ना भूलें, पाँच बजे घड़ी में देखकर जुड़ जाएं। आपके लिए टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन मैं इस चैप्टर के लेकर के आऊँगा, और कल आपको ये भी देखना है, ये भी बताना है कि बेटा आपके कितने क्वेश्चन बीस में से ठीक हुए हैं। वो आपकी स्पीड और एक्यूरेसी दोनों के लिए काम करेगा, क्योंकि एक्यूरेसी के लिए हमने पूरा कंप्लीट चैप्टर पढ़ा और स्पीड के लिए हम उसके बेटा प्रैक्टिस करेंगे। तो कल को आपको प्रैक्टिस सेशन रहेगा, तो आप सभी बेटा पाँच बजे जुड़ना ना भूलें। ओके, बाकी आपसे मुलाकात होगी कल, तब तक के लिए आप अपना सभी ध्यान रखें। टेक केयर, बाय बाय बेटा।